ये आप जो देख रहे हैं Nose का मेजरमेंट ले रहा है ऊपर का, उसमें प्लास्टर का साइज़ का मेजरमेंट कर रहा है। ये एक केस है fracture nose, around twenty years boy, जिन्होंने अपना Nose को इंजर करके फ्रैक्चर होकर लेके आया है, उसको हम क्लोज रिडक्शन कर रहे हैं। ये है प्लास्टर ऑफ पेरिस, जिसका ऊपर में हम लोग मेजरमेंट करके काटेंगे Nose का शेप में। एट लेयर्स होना चाहिए इसमें। रूल ऑफ एट अप्लाई करते हैं इसमें। आप जो मेजरमेंट जो ले रहे हैं वो उसी का शेप में प्लास्टर ऑफ पेरिस को काटते हैं। Rule of eight means eight layers plaster होना है और within eight hours of fracture में रिडक्शन करना है। अगर विद इन एट आवर्स में नहीं कर पाता है तो फिर एट डेज रुकना पड़ता है उसका स्वेलिंग को सबसाइड होने के लिए। तो इस तरह से हम प्लास्टर ऑफ पेरिस को एट लेयर्स करके Nose का शेप में उसको काटना पड़ता है। और ये प्लास्टर ऑफ पेरिस अगर पानी में उसको भिजाएंगे तो फिर ये लूज़ हो जाता है और आफ्टर सम टाइम फिर वो टाइट होके स्टेबलाइज करते हैं। आप देख सकते हैं ये फ्रैक्चर का जो साइज़ है यहाँ से डिप्रेस्ड हो गया है। अभी मैं वालसम फोर्सेप जो फ्रैक्चर रिडक्शन में हम यूज़ करते हैं, एक फोर्सेप है, अंदर घुसा के इसको रिफ्रैक्चर करेंगे, रिफ्रैक्चर करेंगे, उसको लूज करेंगे, लूज करके फिर उसको ऊपर लिफ्ट करना होता है। मैंने उसको लूज कर दिया गया है। फिर से लूज करने के बाद फिर ये एस फोर्सेप है, उसको दोनों साइड से अंदर डालना होता है, सेप्टम को बीच में रखकर फिर उसको ऊपर लिफ्ट, लिफ्ट करना पड़ता है। जो फ्रैक्चर डिप्रेस हो गया था उसको लिफ्ट कर दिया गया है, आप देख सकते हैं। ये जो अंदर जनरल एनेस्थीसिया में कर रहे हैं, बहुत पेनफुल होता है अगर इसको इंजेक्शन वगैरह नहीं देंगे। फिर से एश फोर्सेप है, उसको अंदर घुसा के सेप्टम को बीच में रखकर ऊपर धीरे से लिफ्ट करते हैं, ताकि जो फ्रैक्चर नीचे आ गया था नेज़ल बोन, उसको ऊपर उठाया गया है। फिर से एक साइड में घुसा कर लिफ्ट कर रहे हैं, फिर चेक कर रहे हैं to make sure that the fracture depressed one, depressed bone should be in proper place. शायद आप लिफ्ट कर दिया गया है।
उसके बाद हम पैकिंग डालते हैं अंदर सपोर्ट करने के लिए, ताकि फिर से गिर ना जाए। बीटाडीन पैकिंग डाल रहे हैं अंदर और ज़्यादा नीचे नहीं डालना है, ऊपर तरफ डाल के जहाँ पे रिडक्शन किया था उसको फिर से अंदर से स्टेबलाइज कर रहे हैं। आप देख सकते हैं roll gauze soaked with Betadine ointment फिर से निकल रहे हैं। फिर से उसको इंश्योर करना है कि वो जो फ्रैक्चर बोन है वो ऊपर लिफ्ट होना चाहिए अपना जो ओरिजिनल पोजीशन में, उसके लिए फिर से ट्राई कर रहे हैं। इसको टाइटली डालना पड़ता है, ऊपर में, ऊपर तक डालना पड़ता है स्टेबलाइज होने के लिए। और जो गोज का दूसरा एंड है उसको दूसरा Nose में लेफ्ट साइड में डाल रहे हैं ताकि उसको सपोर्ट मिले, बोथ साइड से सपोर्ट मिले। अब कॉटन डाल रहे हैं ऊपर में स्किन को प्रोटेक्शन मिलने के लिए, क्योंकि उसका ऊपर प्लास्टर ऑफ पेरिस बिछाए जाएंगे। ये प्लास्टर ऑफ पेरिस को पानी में भिजा के लूज कर रहे हैं और इस तरह से कॉटन का ऊपर डालते हैं ताकि वो स्किन को प्रोटेक्ट करे और जो फ्रैक्चर अभी रिड्यूस किया था उसको स्टेबलाइज करने के लिए Nose में चिपकाते हैं। थोड़ी देर में ये टाइट हो जाएंगे, हार्ड हो जाएंगे, सीमेंट जैसा। ये प्लास्टर ऑफ पेरिस बोलते हैं इसको। तो जैसे बोन का शेप है, Nose का शेप है, वैसे ही उसको काटना पड़ता है। फिर ये जो कॉटन पार्ट है उसको निकाल रहे हैं जो पहले मेजरमेंट किया गया था। और नीचे आई को प्रोटेक्शन के लिए एक छोटा सा प्लास्टर, पेपर प्लास्टर लगाया गया है ताकि जो पाउडर है आई में ना जाए। पेपर, पेपर जो है उसको निकाल लिया गया है। आई में कुछ अंदर पाउडर वगैरह नहीं गया है।
उसके बाद फिर ऊपर से प्लास्टर डाला गया है ताकि वो स्टेबल रहे। सो इस तरह से प्लास्टर हम डालते हैं। ये प्लास्टर आफ्टर वन वीक हम निकाल सकते हैं। उसके बाद निकाल के सोने का टाइम में फिर उसको पहनना होता है, minimum one week, otherwise ideally three weeks तक रखना होता है। पैक जो है हम तीन दिन में निकालते हैं। उसके बाद फिर ये प्लास्टर को वन वीक के बाद निकाल के रात को सोने का टाइम में पहन सकता है for at least minimum three weeks. तो इस तरह से हम करते हैं।